सबसे पहले हम वोटर आईडी और आधार लिंक कराने के फ़ायदे के बारे में जानते हैं। बहुत से लोग गांव और दूसरे शहर दोनों में पहचान पत्र बनाते हैं। इस फर्जीवाड़े से फर्जी वोटिंग की आशंका बढ़ जाती है। सरकार इन प्रकारों पर अंकुश लगाने और उन लोगों की पहचान सत्यापित करने में सक्रिय रही है, जिनके नाम पर एक से अधिक चुनाव वोटर आईडी है। ऐसे मतदाताओं पर रोक लगाने के लिए सरकार ने वोटर आईडी को आधार से जोड़ना जरूरी कर दिया है। इस निर्णय से फर्जी मतदान पर रोक लगेगी और यदि मतदाता के पास एक से अधिक कार्ड है तो उनकी जानकारी लेने के बाद वोटर आईडी रद्द कर दी जाएंगी। यह फायदा वोटर आईडी को आधार से लिंक कराने का है। अब जानते हैं मोबाइल पर वोटर आईडी को आधार से कैसे लिंक कराएं। आपको अपने मोबाइल पर प्ले स्टोर में वोटर हेल्पलाइन इस ऐप्स को डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद यहाँ नीचे दाईं ओर टिक लगाकर नेक्स्ट इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ नीचे बाईं ओर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। वोटर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल स्क्रीन पर कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ सबसे नीचे फॉर्म सिक्स बी लिखा दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। इसके बाद शुरू करते हैं इस नीले बॉक्स पर क्लिक करना है। यहाँ अपना मोबाइल नंबर डालकर ओटीपी भेजे इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ ओटीपी डालकर सत्यापित करें इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास वोटर आईडी है या नहीं। अगर है तो टिक लगाकर अगला इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ आपको अपना वोटर आईडी नंबर डालना है। नीचे स्टेट सिलेक्ट करने के बाद विवरण प्राप्त करें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ दी गई जानकारी आपको पढ़ लेना है और फिर से नीचे दिए गए अगला इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ आधार विवरण इस बॉक्स में अपना आधार नंबर डालना है। यहाँ नीचे मोबाइल नंबर डालना है।
इसके बाद स्थान के बॉक्स में अपने गांव का नाम डाल देना है। नीचे पूर्ण लिखा हुआ दिख रहा है, उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। इसे स्क्रॉल करने पर नीचे पुष्टि करें लिखा दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद आपका आवेदन सफलतापूर्वक सबमिट कर दिया गया है, यह मैसेज दिखाई देगा। इस तरह से हम वोटर आईडी को aadhar card से मोबाइल पर लिंक करा सकते हैं। इस वीडियो द्वारा दी गई जानकारी आपके काम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।